हर बार भारतीय संस्कृति की महानता सिद्ध हो जाती है। आज जब कोरोना वायरस पूरे विश्व में फैलने के कगार पर है, चीन से वुहान शहर से निकल कर यह विश्व के अनेक भागों में फैलने का प्रयास कर रहा है। लेकिन क्या कारण है कि भारतीय संस्कृति अभी तक अमर बनी हुई है? तो उसका कारण यही है कि यहाँ का प्रत्येक कार्य वैज्ञानिक तरीके से किया जाता है। हमारे ऋषियों मुनियों ने जो परंपरा डाली है, वह पूर्णतया स्वास्थ्यवर्धक जीवन को संपूर्ण बनाने वाली विधियों से युक्त है। हम जो भोजन करते हैं शुद्ध शाकाहारी, अत्यंत उबला हुआ और स्वास्थ्य को पुष्ट करने वाला है। विभिन्न जिन जंतुओं को हम सेवन बहुत ही कम करते हैं या नहीं करते हैं, या इतना उबालते हैं कि वो सभी कीटाणु नष्ट हो जाते हैं। लेकिन हम ऐसे जीव जंतुओं का सेवन नहीं करते हैं, जिससे बीमारियाँ मनुष्य को कर सकती है, घर कर सकती है। इसलिए भारतीय ऋषि मुनियों ने जो वैज्ञानिक नियम बनाए हैं, उसके आधार पर चलना आज के मनुष्य की परम आवश्यकता है। आज जो इतनी बीमारियाँ फैली हैं, वैज्ञानिकता के अभाव के कारण फैल रही हैं। आज हम स्वयं को इतना वैज्ञानिक मानते हैं, लेकिन विज्ञान कभी यह नहीं कहता कि हमने अंतिम सत्य को प्राप्त कर लिया है। लेकिन हमारे ऋषि मुनि ये लगातार घोषणा करते हैं कि हमने परम सत्य को प्राप्त कर लिया है और उसी घोषणा के आधार पर हमारे जीवन के नियमों का भी उन्होंने निर्माण किया है। और जब तक विज्ञान ये नहीं कह देता है कि हमने संपूर्ण सत्य को जान लिया है, तब तक उसके सभी नियम अधूरे हैं, खोखले हैं और मनुष्य को बीमार और बीमार और मृत्यु की कगार पर ले जा सकते हैं। इसलिए संपूर्ण विश्व को भारतीय परंपराओं पर शोध करके यह प्रयास करना चाहिए कि कैसे यह संस्कृति इतने करोड़ों वर्षों से, लाखों वर्षों से अभी तक जीवित है और इसके क्या नियम हैं जो मनुष्य को दीर्घायु बनाते हैं। आज जब मनुष्य उम्र बढ़ाने के लिए प्रयास कर रहा है और स्वयं को तरह तरह के कसरतों, योगासनों, प्राणायामों के द्वारा पुष्ट कर रहा है, तो कई हजारों सालों पहले ही हमारे ऋषि मुनियों ने सिद्ध कर दिया कि हिमालय में जाकर मनुष्य उम्र बढ़ा सकता है, अर्थात शरीर को ठंडे स्थान पर रखा जाए तो उसकी उम्र बढ़ सकती है। और ऐसे सात्विक भोजन का सेवन किया जाए जो मनुष्य को बीमार ही ना करें। तो दोस्तों, अगर हमें विभिन्न प्रकार की बीमारियों से बचना है तो हमें सात्विक भोजन करना होगा, ऋषियों की जो बताई गई विधियाँ हैं उनका पालन करना होगा, उनके जो बताए गए योगासन प्राणायाम हैं उनको थोड़ा बहुत करेंगे तो हम संपूर्ण जीवन को स्वास्थ्यवर्धक और बीमारी से मुक्त रख सकते हैं।
ये कैंसर युक्त, ये रासायनिक खाद युक्त हम जो फ़सलों में, सब्जियों में खाद का उपयोग कर रहे हैं, उसको भी बंद करना होगा, ताकि मनुष्य संपूर्ण स्वास्थ्य को प्राप्त कर सके और वापस उसी देशी खाद की ओर, देशी प्रयासों की ओर बढ़ना होगा जो हमारे वातावरण को भी शुद्ध रखे, हमारी वायु को भी शुद्ध रखे, हमारे स्वास्थ्य को भी शुद्ध रखे, हमारी धरती को शुद्ध रखे, हमारे जल को शुद्ध रखे। धन्यवाद।